Cabinet Committee on Economic Affairs प्रदान मंत्री शी नरेंद मोदी की अध्यर्षिता में आर्थिक मामलोगी Cabinet Committee ने Price Support Scheme और Price Stabilization Fund के तहत खरीदे गए चने का निप्टान और PSS के तहत मात्रक खरीद सीमा को मौजूदा 25% से बढ़ा कर 40% करने के लिए तूर, उरद, मसूर के रुपे के संबंद में मन्जूरी दी इस योजना की इंप्लिमेंटेशन के लिए 1200 करोड रुपे की छूट पर 15 लाग मीट्रिक टंचना की पेशकश की गई पहले आओ, पहले पाओ के अधार पर सोर्सिंग स्टेट और यूनियन टेरिटरी के इशू प्राइस से एट पर केजी अधिक करना इस्टेट यूनियन टेरिटरी में वेलफेर स्कीम प्रोग्राम्स में जैसे मिड़े मील, पॉब्लिक दिस्रिबूशन सिस्टम, इंटिग्रेटिट चाइल्ड डेवलोप्मेंट प्रोग्राम आदी मैं इन डालों का उप्योग करना चाहिए, इस योजना के कार्यान्वें के लिए बारे सो करोड सरकार खर्च करेगी इन निर्नेव से स्टेट उनियन टेरिटरी विविन निकल्यानकारी योजनाओं जैसे पीडियास मिडिमील योजना आदी में चने का उपियोग करने में सक्षम होंगे इस से किसानों को दालों का लाबकारी मूले दिलाने में भी मदद मिलेगी साथी में अधिक इन्वेस्टमेंट करके ऐसी दालों को उगाने के लिए और अधिक किसानों को प्रोचसाहित किया जाएगा और उन्हें उनकी उपच का लाबकारी मूले दिलाने में मदद मिलेगी इसके अलावा ये हमारे देश में ऐसी दालों की आत्म निर्भरता प्राप्त करने की भी मदद करेगी आत्म निर्भरता प्राप्त करने में भी मदद करता है हाल के दिनों में देश में विशेश रूप से पिछले तीन वर्षों के दोरान चना दाल का ओल टाइम हाई प्रोडक्शन देखा गया है भारत सरकार ने प्राइस सपोर्ट स्कीम के तहत राभी 2019 से 20, 2020 से 21 और 2021 से 22 के दोरान चना की रिकॉर्ड खरीद की है इससे सरकार के पास PSS और PSF के तहत आने वाले राभी सीजन में भी 30.55 लाक मीट्रिक टन चना उपलब्द है इसके साथ ही 2022 के दोरान चना के लिए मिनिमम सपोर्ट प्राइज में व्रद्धी के साथ प्राइज सपोर्ट स्कीम के तहत अतिरिक्ट खरीद की आवश्यक्ता होगी